हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। सो दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो पे आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को बताने वाला हूँ, जो बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए वीडियो का एंड तक देखिएगा ताकि फिजिक्स के हर एक क्वेश्चन आपको समझ में आए, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक फिजिक्स को बहुत अच्छे तरीके से और बहुत ही ईजी तरीके से समझाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पर जितना भी क्वेश्चन बताऊंगा यहाँ पर आपके 2023 के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको फिजिक्स किस प्रकार से समझ में आ रहा है, ठीक है। और इस वीडियो के बाद आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। यहाँ पर जितना भी क्वेश्चन है मैं हर एक क्वेश्चन को बताऊँगा और आपको पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा ये भी बताऊँगा, इसलिए वीडियो को छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। और मैं बता दूं यहाँ पर और एक चीज़ कि अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाइए सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए ताकि आपको समय पर आने वाले नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे, ठीक है। और इस साल झारखंड बोर्ड में ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, झारखंड बोर्ड में इस टाइप का क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। और ये है क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स, जिसमें आपका ऐसे क्वेश्चन को बताऊँगा जो आपके 2023 के एग्जाम में डेफिनेटली देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों मैं बता दूँ यहाँ पर और एक चीज़ की ये जो वीडियो है हिंदी माध्यम की स्टूडेंट के लिए भी इम्पोर्टेंट है और जो अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थी है दोनों स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि पहला क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा गया है, ठीक है। अगर आप लोग देखा जाए मैं किस टॉपिक से क्वेश्चन बताऊंगा, सो दोस्तों मैं आज आप लोगों को प्रत्यावर्ती धारा से क्वेश्चन बताऊंगा, आपका एटम चैप्टर से क्वेश्चन बताऊंगा, आपका जो नाभिक वाला चैप्टर है उस चैप्टर से भी क्वेश्चन बताऊंगा, साथ ही साथ एक से दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख सकते हैं कि आप लोगों से क्या पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है प्रत्यावर्ती धारा के मूल मध्य वर्ग का मान और उसके शिखर का अनुपात होता है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा के मूल मध्य वर्ग का मान क्या होता है, साथ ही साथ उसके शिखर का मान कितना होता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वन बटे रूट अंडर टू, ठीक है। इनका मान होता है जिससे आपको क्या करना है, खोपड़ी में घुसा लेना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा क्वेश्चन क्या है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है एक पूरे चक्र में क्या है, एक पूरे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का मध्य मान होता है, यानी कि एक पूरे चक्र में जो प्रत्यावर्ती धारा होता है वो कितना होता है, यानी कि एसी, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा मतलब एसी, ठीक है। तो यहाँ पर एक च, एक पूरा चक्र, ठीक है, जो एक पूरा चक्र करते हैं तो उसमें प्रत्यावर्ती धारा का मध्य मान कितना होता है।
सो एक पूरे चक्र में, एक फुल चक्र में क्या होता है, प्रत्यावर्ती धारा का मान देखा जाए, यानी कि इसे अंग्रेजी से कहे तो अंग्रेजी से भी देख सकते हैं, the main value of AC in a complete cycle is, ठीक है। तो इसका जो मान होता है जीरो होता है, यानी कि जिसे हम लोग हिंदी से शून्य बोलते हैं, अंग्रेजी से हम लोग जीरो बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आप लोग का तीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि आधे चक्कर में जो आपका यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा का मध्य मान होगा ये क्या होगा। यहाँ पर आप लोगों से नेक्स्ट क्वेश्चन अंग्रेजी से देखें तो यहाँ पर पूछा गया है कि the main value of AC in half cycle is, half cycle में इसका जो वैल्यू होता है कितना होता है ये आपको बताना है एसी करंट में, ठीक है। सो दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका टू आई नॉट बटे पाई, ठीक है, इसका करेक्ट एंड सही आंसर हो जाएगा, जिससे आपको क्या करना है, याद रखना है दोस्तों। और इस टाइप का क्वेश्चन जरूर से जरूर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद चौथा नंबर में पूछा गया जो कि एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, यानी कि ये जो प्रश्न है ये आपका अंकिक प्रश्न है, ठीक है, इसे आपको सॉल्व आउट करना है, ठीक है। तो देखिए क्या है यहाँ पर, यहाँ पर पूछा गया है 220 वोल्ट प्रत्यावर्ती परिपथ का शिखर का मान क्या होगा। सो दोस्तों ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, जिससे अगर आपको फार्मूला पता होगा तो इसे आप लोग आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो शिखर का मान आपको बताना है, यानी कि पीक वैल्यू यहाँ पर आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो अंग्रेजी से देखें तो यहाँ पर आप लोगों से यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर देखिए कि the peak value of 220 volt AC, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर पीक वैल्यू आपको फाइंड करना है, जो कि आपका दिया गया है 220 वोल्ट एसी करंट, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर पीक वैल्यू फाइंड करना है। सो दोस्तों हम लोग ई बराबर जानते हैं कि ई नॉट बटे में आपका होता है रूट अंडर टू, ठीक है। सो ई ई का मान आपका दे दिया गया है, कितना दे दिया गया भाई, यहाँ पर 220 वोल्ट दिया गया, बराबर देंगे। सो यहाँ पर आपका जो है हम इसे लिखेंगे ई बटे में हम लोग रूट अंडर टू लिख देंगे, यहाँ पर कुछ नहीं मतलब एक है। सो इधर इधर गुना कर लीजिए, ठीक है। सो आपका यहाँ पर ई नॉट बराबर जो आएगा यहाँ पर आ जाएगा 220, यहाँ पर मैं क्या करूँगा 220 रूट अंडर टू, ठीक है। ये जो वोल्ट होगा यही इसका करेक्ट एंड सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पर सॉल्व आउट कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं। तो इसका करेक्ट जो आंसर होगा कितना हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा 220 रूट अंडर टू वोल्ट, ठीक है, यही आपका इसका करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। यहाँ पर आप लोगों से पांच नंबर में पूछा गया है कि परमाणु का आकार होता है, the size of atom is almost, ठीक है, इसका लगभग जो है परमाणु का साइज कितना होता है आपको बताना है। सो दोस्तों इसे आप लोग याद रखिएगा ten to the power minus दस मीटर, ठीक है, इसका क्या होता है साइज होता है, जिससे आपको क्या करना है खोपड़ी में घुसा लेना है। उसके बाद छठा नंबर में पूछा गया है परिकिरणित अल्फा कणों गमन जो है आपका यहाँ पर पूछा गया छठा नंबर पे कि प्रकीर्णित अल्फा कणों का गमन पथ होता है, यानी कि जो प्रकीर्णित जो अल्फा कण होता है इसका गमन पथ क्या होता है आपको बताना है, जो कि आप लोग आराम से अच्छे तरीके से भली भांति पढ़े होंगे। तो इसका जो आपका गमन पथ होता है क्या होता है, अति परवलयाकार होता है, जिससे आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपका सात नंबर क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्पष्ट रूप से। यहाँ पर सात नंबर में आप लोगों से पूछा गया है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पूछा है कि परमाणु के नाभिक में होता है, ठीक है। जो न्यूक्लियस है इसमें जो एटम होते हैं वो वहाँ पर क्या होता है आपको बताना है। तो नाभिक में क्या होता है, परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन होते हैं, जिससे आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछा जाएगा। उसके बाद बहुत ही सिमिलरली क्वेश्चन है यहाँ पर, क्या है कि अल्फा कौन है, ठीक है। जो आपका अल्फा कण होता है ये क्या है, ये हीलियम का नाभिक होता है, ठीक है। सो यहाँ पर जो होगा हीलियम का नाभिक बिल्कुल सटीक ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नौ नंबर में पूछा गया है कि बीटा किरण होता है, ठीक है, बेटा बीटा रे इज, ठीक है, बीटा रे आपको बताना है। तो बीटा जो रे होता है वो इलेक्ट्रॉन होता है, यानी कि बीटा का जो गुण होता है इलेक्ट्रॉन के लगभग बराबर होते हैं दोनों का गुण, इसीलिए यहाँ पर ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। उसके बाद दस नंबर में पूछा गया है कि गामा किरण होता है, गामा रे इज, तो गामा रे होता है शून्य आवेश और शून्य द्रव्यमान, यानी कि आपका यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा जीरो, ठीक है, जीरो चार्ज हो जाएगा, ठीक है। और आपका जो एंड यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं जीरो मास, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो मास, ठीक है, यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, जिससे आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। I hope ये प्रश्न पत्र आप लोगों को अच्छे तरीके से और बहुत ईजी तरीके से समझ में आया होगा। और दोस्तों झारखंड बोर्ड से आप लोगों को अच्छे तरीके से तैयारी करने वाला जो चैनल है, इसी चैनल पर आप लोगों को हर एक चीज़ कराया जाएगा। तो दोस्तों चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और इसका फ्री पीडीएफ दोस्तों पाने के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया गया है, ताकि आप लोग उस लिंक के जरिए से आप टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाए। या फिर आप लोग टेलीग्राम चैनल ओपन करिए, वहाँ पर सर्च बार में सर्च करिए हमारे चैनल का नाम, आपको पहले बार में ही मिल जाएगा, ठीक है। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे एक शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।